इस्तेर फारस की रानी थी, यहां तक की उसका पती राजाक्षयर्ष उसके रहसे को नहीं जानता था इस्तेर यहूदी थी, इस्तेर का रिष्टेदार मौर्दकय महल में कारे करता था और उसकी देखभाल भी करता था राजाक्षयर्ष के सलाहकार हामान ने एक बड़े इनाम को प्राप किया, वो बहुत घमंडी था मौर्दकय के सिवा हर कोई उसके आगे सिर जुकाते थे, हामान अपमानित हुआ उसने मौर्दकय और सभी यहूदियों को मारने की पतिज्यां के हामान ने एक शेयर्ष को बताया कि यहूदि खतरनाक थे और उन्हें मारना चाहिए शेयर्ष सहमत हो गया और उन्हें मारने की एक योजना बनाई मौर्दकय डर गया था और रानी इस तेर को यह संदेश भेजा राजा के मन को बदल, मौर्दकय ने कहा अगर मैं उसकी निमंत्रन के बिना जाऊं तो वो मुझी भी मार देगा एस्टेर ने जवाब दिया शायद तो इसी पल के लिए रानी बनाई गई थी मौर्दकय ने कहा एस्टेर सहस के साथ यह प्रयास करने के लिए सहमत हो वो सिंघासन के कमरे में गया राजाक्षयर उसकी सुन्दर्ता से चकित हुआ और उसे अंदर निमंत्रन दिया क्या हम हामान के साथ राद का खाना खा सकती है उसने पूछा हामान उसके पिछले आंगन में एक बड़े खंभे का निर्मान कर रहा था उसने इस पर मौर्दकै को मारने की यूजना बनाई थी तब राजा का निमंत्रन आया इसलिए हामान रात के खाने के लिए महल में गया एक मनुष्य मुझे और मेरे लोगों यहूदियों को मारना चाहता है इस तेर ने राजाक्षयर श को बताया कौन ऐसी बात करेगा उसने पूछा दुष्ट हामान एस तेर रोई हामान सिपाहियों उसे मार दो इस तरह हामान उसी खंवे पर टांग दिया गया जो उसने मौर्दकै के लिए निर्माण किया था एस तेर के कारण यहुदी बचाए गय थे उन होने एक